Hello hey guys, welcome back. आज है 14 ऑफ अप्रैल और आज के newspaper में बड़ी इंपॉर्टेंट जो editorial और न्यूज़ आई हुई हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, उनका एनालिसिस करेंगे, उसकी डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले कोट के साथ स्टार्ट करते हैं जो कि आप एसे में या फिर किसी भी जीएस के पेपर में यूज़ कर सकते हैं फॉर द मेंस पर्पस। और ये कोट किसने बोली है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने बोली है। तो इसमें लिखा है कि I like the religion that teaches liberty, equality and fraternity. इसका मतलब ये है कि जो रिलीजन इस ये तीन चीज़ों को दे रहा है, मतलब लिबर्टी को, इक्वालिटी को और फ्रेटर्निटी को, वो रिलीजन सबसे बढ़िया रिलीजन है। ठीक है, तो इसमें मैं तो ये बोलूँगा कि भाई सारे रिलीजन ही ये चीज़ों को प्रोवाइड करते हैं, लेकिन अगर हम बात करें तो ये तीन वर्ड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। लिबर्टी, लिबर्टी होनी चाहिए प्रॉपर वे से, लिबरेशन, ठीक है। नंबर टू आती है इक्वालिटी, इक्वालिटी होनी चाहिए हर एक बंदे के, हर एक बंदे में, हर एक जो लोग हैं वो समान होने चाहिए पूरी कंट्री में। लेकिन आज की डेट में अगर मैं बात करूं, हमारी कंट्री में जो इनइक्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पे हो चुकी है। इनइक्वालिटी के जो ऊपर वाले लोग हैं वो टॉप के लोग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो कंट्री की वेल्थ है उसको होल्ड कर रहे हैं। इतनी ज़्यादा इनइक्वालिटी हमारी कंट्री में। तो यहाँ पे जो चीज़ है, हम इक्वालिटी की बात कर रहे हैं और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी जो आर्टिकल 14 है उसमें हमने लिखा हुआ है इक्वालिटी के बारे में, ठीक है। तो जो इक्वालिटी है वो अच्छे वे से जो जो भी मतलब गवर्नमेंट है या कोई भी है उसको अच्छे वे से इंप्लीमेंट करनी चाहिए। और फिर आता है फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी का मतलब भाईचारा, ब्रदरहुड है जो, वो अच्छे वे से होना चाहिए। कोई अगर कोई रिलीजन या फिर कोई बंदा इस तरह की बात सिखा रहा है कि यार ये ये बंदा सही नहीं है, यहाँ से लगो जाए, ये कर लो वो कर लो, तो वो वाली चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं हो सकती। ये चीज़ यहाँ पे बोलने की कोशिश की जा रही है। और ये हम कोट क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि because of the Ambedkar Jayanti, ठीक है। सो लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी की मैं बात करता हूँ यहाँ पे। You can use this quote in the essay, you can use this quote in the G S two also, in the society section of G S one also, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपको पता है हमारा सेगमेंट में फोर क्वेश्चंस जो होते हैं हमारे प्रीलिम्स बेस्ड, उसके बारे में चर्चा करते हैं। नंबर वन है यहाँ पे caste certificate based on the mother's credentials, ठीक है। तो पहली चीज तो आपने ये बताना है। नंबर टू यहाँ पे बीएसएफ की पावर के बारे में बताया गया है, यहाँ पे ये देखना है आपने। फिर आईपीसीसी के बारे में देखना है। और आपने एक चीज़ और बतानी है कि कि जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, मतलब जो यूनियन बजट होता है ईयर का, उसको जब हम एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं, क्योंकि बजट कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूशन में बजट वर्ड है ही नहीं, तो उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। आपने यहाँ पे पॉज लेना है, स्टॉप करना है, अपना आंसर नोट डाउन करना है और लास्ट में आपको इसका आंसर मिल जाएगा। चलिए newspaper की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहली जो फ्रंट पेज पे न्यूज़ आई हुई है बहुत इंपॉर्टेंट कि India to grow at eight percent, World Bank ने ये चीज़ बोली है। यहाँ पे आप देखोगे फाइनेंस ईयर जो 21-22 वाला है वहाँ पे 8.3 बोला गया था इंडिया के लिए, और यहाँ पे एट परसेंट बोला गया है और लास्ट अगर मैं बा, बाद की बात करूं जो फोरकास्ट है वो आती है टू सेवन पॉइंट वन परसेंट। और उसी में अगर मैं श्रीलंका की हम बात करते हैं यहाँ पे थ्री पॉइंट सिक्स ये वो यहाँ पे नजर आ रहा है। यहाँ पे आपको माइनस में साइन दिख रहा होगा क्योंकि आपको पता है इन दी टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला जो फाइनेंशियल ईयर था हमारा, तो उसमें कोरोना की वजह से, कोविड की वजह से, लॉकडाउन लगने की वजह से ये वाली चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि जो इंडिया है <clears throat> उसकी प्रोजेक्शन क्या है कि वो ग्रो करेगा एट दी एट परसेंट, ठीक है, और सेवन परसेंट ओवर दी नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर ये वर्ल्ड बैंक ने बोला है। लेकिन यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि ये जो साउथ एशियन रीजन है उसकी जो ग्रोथ है वो थोड़ी सी स्लो रहेगी। उसका रीज़न क्या है, यूक्रेन, ठीक है, जो यूक्रेन का इशू है, जो यूक्रेन का मसला है ड्यू टू यूक्रेन वॉर, ये वाली जो ग्रोथ है वो स्लो हो सकती है। तो इस तरह की चीज़ों से जो चीज़ है, जो वर्ल्ड बैंक है वो एक्सटर्नल जो शॉक्स हैं उससे बचने के लिए पहले ही एक चीज़ों को बताया जा रहा है। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे चैलेंजेस की बात की गई है, government need to carefully plan monetary and fiscal policies to counter the external shocks. External shocks जैसे कि कोई चाहे को वो आप कोविड लगा लो, है ना, लॉकडाउन लगा लो, चाहे आप वॉर लगा लो, चाहे आप प्राइस राइज लगा लो किसका, फ्यूल का, तो इस तरह की चीज़ों से बचने के लिए पहले ही उनको बताया जा रहा है, उनको आगाह किया जा रहा है कि भाई आप हर एक वे से अपना जो गवर्नमेंट है उसको अच्छे वे से देखना चाहिए कि किस तरह से उसको मैनेज करना है, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट चीज़ की तरफ चलते हैं कि हमें ये पता होना चाहिए भाई वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक के बारे में। तो वर्ल्ड बैंक के जो मैं आपको बता दूं कि दो चीज़ें हुई थी जब वर्ल्ड वॉर हो रही थी, वर्ल्ड वॉर टू के बाद में जब देखा गया कि डिस्ट्रक्शन हो चुकी थी, नंबर वन डिस्ट्रक्शन, और नंबर टू ये भी पता चला कि जो बीओपी है मतलब बैलेंस ऑफ पेमेंट है उसके क्राइसिस आ चुके थे हाई लेवल के। तो ये दोनों चीज़ों को देखते हुए, डिस्ट्रक्शन और बीओपी क्राइसिस को देखते हुए वर्ल्ड वॉर टू के बाद में तो दो चीज़ें यहाँ पे निकल के आती हैं, जिसका नाम है आई, जिसका नाम था आई बी आर डी, मतलब वर्ल्ड बैंक की मैं अगर बात करूँ, और नंबर टू था आई एम एफ। और ये किस मीटिंग में दोनों के दोनों निकल के आ रहे थे, वो नाम था ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस, ठीक है। तो दोनों का जो हेडक्वार्टर है, चाहे वो वर्ल्ड बैंक है चाहे वो आईएमएफ है, दोनों का हेडक्वार्टर भी क्या है वो सेम है। वर्ल्ड बैंक को एक ड्यूटी दी गई थी कि उन्होंने रिकंस्ट्रक्शन करनी है, मतलब कंस्ट्रक्ट करना है चीज़ों को जो डिस्ट्रक्ट हो चुकी हैं, और आईएमएफ की ड्यूटी जो मेनली आईएमएफ को ड्यूटी दी गई थी वो ड्यूटी दी गई थी कि जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस है या फिर कुछ और तरह के क्राइसिस है और डेट क्राइसिस है उनको कंट्रोल किया जाए। यहाँ पे 1944 में जो सबसे पहली जो चीज़ बनती है, मैं आपको बता दूं कि वर्ल्ड बैंक तो दो चीज़ों से बन के बनता है, एक तो होता है उसमें आईबीआरडी, ये चीज़ याद रखनी है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आईबीआरडी प्लस आईडीए, ये टोटल मिला के दोनों मिला के बन जाता है वर्ल्ड बैंक। लेकिन अगर हम वर्ल्ड बैंक ग्रुप की यहाँ पे बात करते हैं तो उसमें पांच तरह की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आती हैं। तो यहाँ पे जब मैं आईबीआरडी की बात कर रहा हूँ, international bank for reconstruction and development की, जिसको soon called the World Bank, उसने जो काम है वो क्या कर रहा था, यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया कि लोन्स देने हैं कंट्रीज को रीबिल्ड करने के लिए जो कि बहुत ही ज़्यादा डिवास्टेटेड हो चुकी थी वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर टू की वजह से, ठीक है। तो मैंने आपको पहले बताया कि आईबीआरडी का मेन काम ये था। अब आईबीआरडी के बाद में जो जो दूसरा ग्रुप इसका निकल के आता है, मैंने आपको पहले ही बताया कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप है ना। तो वर्ल्ड बैंक किसको बोलोगे? वर्ल्ड बैंक आप बोलोगे I B R D plus I D A दोनों को मिला दिया, मेरा बन गया वर्ल्ड बैंक। लेकिन पांच अगर ऑर्गेनाइजेशन की मैं बात कर रहा हूँ तो उसको मैं बोलता हूँ वर्ल्ड बैंक ग्रुप। तो इस ग्रुप में दूसरी जो चीज़ आती है वो निकल के आती है मेरे पास आई एफ सी, जिसका नाम है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन, और ये 1956 में यहाँ पे हमें निकल के आ रही है। ये इंस्टीट्यूशन का मेन काम क्या था? प्राइवेट कंपनीज को लेंड करना, ठीक है। और ये प्राइवेट कंपनीज को लेंड करेगी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को इन दी डेवलपिंग कंट्रीज के, आप जो अपना काम है वो अच्छे वे से करके आओ। लेकिन इनकी एक कंडीशन होती है आईएफसी की, जब भी वो किसी को लेंड करती है कि तो प्रॉफिटेबल प्रोजेक्ट्स होने चाहिए, अदरवाइज वो लेंड नहीं करेगी। ऑब्वियस ही चीज़ है, तो प्रॉफिटेबल अगर प्रोजेक्ट होएगा और प्राइवेट कंपनी होएगी तो उसको लेंड करेगी, गवर्नमेंट को ये कोई लेंड नहीं करती आईएफसी। ये चीज़ आपने याद रखनी है। फिर इसके बाद में आईडीए की बात करते हैं अगर हम, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, इसका काम था मेनली पैसे देना पुअरेस्ट कंट्री को, जो बहुत ही ज़्यादा पुअरेस्ट कंट्री है उनको पैसे देना, इसका काम था किसका? आईडीए का। अभी आईडीए के बाद में फिर एक चीज़ आती है आईसीसिड। आईसीसिड में क्या होता है कि सपोज कर लो किसी के बीच में, किसी कंट्रीज के बीच में इन्वेस्टर कोई, सपोज कर लो इंडिया, यहाँ पे अगर हम एग्जाम्पल ले, इंडिया में दो इन्वेस्टर आ गए, एक ए इन्वेस्टर है और एक बी इन्वेस्टर है। तो ये जो ए इन्वेस्टर है ये बाहर की कंट्री का है, लेकिन यहाँ पे आके डिस्प्यूट हो गया, तो ये डिस्प्यूट सेटलमेंट है जो वो आईसीसिड में होता है, international centre for settlement of investment dispute. अब आपने एक चीज़ याद रखनी है, आईसीसिड जो है वो इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट को लेकर है between the investor and the country. जैसे मैंने आपको बोला कि ए इन्वेस्टर जो कि बाहर की कंट्री से आया था, यूएसए से, उसका डिस्प्यूट हो गया इंडियन गवर्नमेंट के साथ में। जैसे वोडाफोन का केस हुआ था, है ना, आपको याद होएगा, तो वो सारी जो चीज़ें थी वो इसी वे से, कायरो एनर्जी का हुआ था, वो सारी चीज़ें इसी के अंदर आती हैं। अगर हम इसमें फिर एक चीज़ आती है मिगा। मिगा जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कंट्रीज़ को, कंट्रीज़ में किसी कंपनीज हैं तो उसको पॉलिटिकल रिस्क से बचाती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों में इंडिया इसका मेंबर है या नहीं है, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है, तो आपने याद रखना है इंडिया चार ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पे मेंबर है, लेकिन एक का नहीं है, और एक जिसका नहीं है वो कौन सी है? आईसीसिड, ठीक है, international centre for settlement of investment dispute, इसका मेंबर नहीं है इंडिया, बाकी चार की चार का इंडिया मेंबर है। आपने इस चीज़ को याद रखना है, ठीक। आगे चलते हैं, जो अगली चीज़ है हमारे आज की newspaper के एनालिसिस में बड़ी इंपॉर्टेंट कि जो नेपाल के फॉरेक्स रिजर्व है वो कम होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। तो उसका आपको पता ही कि हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज़ है जैसे कि श्रीलंका, उसमें क्या था कि आपको पता है कि डेट क्राइसिस बहुत हाई लेवल के आ चुके हैं, ठीक है, बहुत हाई लेवल के वहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं। लेकिन अगर ये नेपाल में भी चीज़ हो रही है या फिर किसी और कंट्री में, नेबर कंट्रीज़ में हो रही है, तो हमारे लिए भी ऑब्वियसली बुरा है। अगर नेबर्स ही खुश नहीं रहेंगे तो उस पर कोई भी अटैक कर सकता है, कल को कब कल को जो चाइना का इन्फ्लुएंस है वो इंक्रीज हो सकता है। तो इन चीज़ों को देखते हुए ये जो एक छोटी सी न्यूज़ है वो आई हुई है। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो वहाँ पे बैंक का बंदा था, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर के साथ उसकी झड़प होती है, उसके बाद में उसको अलविदा कह दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे इस सेकंड पैराग्राफ में बोला गया है कि why have Nepal's forex reserve fallen, इसके बारे में हमें पता होना चाहिए। कहता कि जो नेपाल की इकॉनमी है वो हाईली डिपेंडेंट है कि वो इंपोर्ट करती है काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को, लेकिन ये जो वीक इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं तो ये ये बता रहे हैं कि उससे क्या होगा कि जो इंपोर्ट करने वाला सामान भी है वो कल को नहीं कर पाएंगे बिकॉज उनके फॉरेक्स रिजर्व में पैसा नहीं बचा हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद में यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो एक बंदा है जिनका नाम था रिनाउंड नेपालीज इकोनॉमिस्ट विश्वाम्भर प्याकुरुल, इन्होंने बोला था कि भाई अगर यही ट्रेंड चलते रहेंगे तो जो इन्फ्लेशन है नेपाल में डबल डिजिट में हो जाएगी। डबल डिजिट में इन्फ्लेशन होने का मतलब है कि इकोनॉमिक क्राइसिस की तरफ जो कंट्री है वो बढ़नी स्टार्ट हो चुकी है। हाँ, ऑल दो आपको ये भी पता होगा कि हमारी कंट्री में भी जो डब्ल्यू पी आई है, होलसेल प्राइस इंडेक्स है, वो डबल डिजिट में चला गया था, लेकिन जो रिटेलर है मतलब सी पी आई है वो एक लिमिट में ही थी और हम उसी को इन्फ्लेशन मान के हमारी कंट्री में चलते हैं। यहाँ पे और क्या चीज़ है कि कितनी बैड सिचुएशन है, श्रीलंका जैसी सिचुएशन तो नहीं है, मतलब उतना बैड अभी कुछ नहीं हुआ है, लेकिन हाँ अगर यही इसी तरह के क्राइसिस चलते रहे तो डेट क्राइसिस में भी जो नेपाल है वो फंस फंस सकता है। अगर यहाँ पे और बात की जाए कि जो एनर्जी का सीन है वो क्या चल रहा है, एनर्जी में नेपाल जो था, नेपाल की जो बड़ी कंपनी है वो हमारी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन से सामान लेती थी और उसको इंस्टॉलमेंट में पैसे दे, देती थी eighth and twenty third on the every month. लेकिन अभी उनके पास भी पैसे कम होने की वजह से वो भी शायद अपनी जो हेल्प है वो किससे मांगेंगे, गवर्नमेंट से मांगेंगे। तो इन चीज़ों को देखते हुए जो फॉरेक्स रिजर्व है नेपाल का वो कम हो रहा है और जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज अगर इसी कंडीशंस में रही तो हमें एक सोचना पड़ सकता है कि how we can help the neighbouring countries to to getting out from all these kind of the crisis, ठीक है। तो इस तरह से ये बात आपने याद रखनी है कि this this article not only belongs to G S three but also belongs to G S two which is part of the international relations also. तो इंटरनेशनल रिलेशंस में जी एस टू के पार्ट में भी आप डाल सकते हो, जी एस थ्री हो गया हमारे यहाँ पे मनी से रिलेटेड, ठीक है। तो आपने इस चीज़ को याद रखना है। लेकिन हाँ, आपके एक दिमाग में चीज़ आ रही होगी जो बहुत ही स्क्रैप से अभी तैयारी स्टार्ट की है, बहुत ही अभी रिसेंटली तैयारी स्टार्ट की है, तो फॉरेक्स रिजर्व क्या होता है, यहाँ पे बात करेंगे फॉरेक्स रिजर्व के बारे में। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ये कोई भी कंट्री का सेंट्रल बैंक हेल्ड करता है और फॉरेन करेंसीज में हेल्ड करता है, मतलब इसमें रुपीज़ नहीं डाल के वो रखेगा, इसमें वो क्या डाल के रखेगा, जैसे कि कोई भी फॉरेन करेंसी, डॉलर हो गया, यूरो हो गया, पाउंड हो गया, वो चीज़ों को डाल के रखेगा। तो ये एक रिजर्व होते हैं जिसमें हम बोल सकते हैं कि यार ये मेरी कंट्री के पास इतने रिजर्व्स पड़े हैं, फॉरेक्स रिजर्व पड़े हैं, जो मेरा आई चलाई चल रही है वो अलग है, ये मेरी सेविंग्स है, इस तरह से मैं बोल सकता हूँ। मेरा एसेट है, ये मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो आपने घर पे देखा होगा कि जो तिजोरी में चीज़ें रख दी जाती हैं हम उसको एसेट बोल देते हैं ना, कोई रजिस्ट्री के पेपर हो गए वो एसेट हो गया मेरा, या गोल्ड हो गया या कुछ और चीज़ें होगी, वो एसेट में हम काउंट करते हैं। तो ये मेरे जो फॉरेक्स रिजर्व हैं वो भी मेरे एसेट में काम आते हैं और ये काम कैसे आते हैं उसके बारे में बात करेंगे। फॉरेक्स रिजर्व में, इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व में क्या क्या चीज़ें आती हैं।
नंबर वन फॉरेन करेंसी के एसेट हो गए, ठीक है। नंबर टू गोल्ड रिजर्व हो गए, जैसे मैंने बात की। नंबर थ्री आता है एसडीआर। एसडीआर कौन आपको देता है? वो देता है आईएमएफ, ठीक है। ये इसके बारे में अलग से कभी चर्चा करेंगे। और नंबर फोर यहाँ पे आते हैं reserve position with the IMF. तो ये थर्ड और फोर्थ नंबर के बारे में अलग से एक वीडियो बनेगी जो कि बहुत एक्सटेंसिव वे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए फिलहाल आपने ये चीज़ को याद रखना है। Objectives of holding forex reserve है क्या? Supporting and maintaining confidence in policies for monetary and exchange rate management. Number two है provides the capacity to intervene in support of national और union currency. And number three है यहाँ पे limits external vulnerability by maintaining foreign currency liquidity to absorb shocks during times of crisis और when access to borrowings is curtailed, ठीक है। तो ये चीज़ आपने क्या करनी है, याद रखनी है कि इस फॉरेक्स रिजर्व का एक बड़ा सिग्निफिकेंस है। अब सपोज कर लो कि हमारे यहाँ पे बहुत सिंपल वे में मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि एक होता है डिमांड और दूसरी होती है सप्लाई। अब डिमांड और सप्लाई का खेल रहता है, है ना। और डिमांड और सप्लाई के खेल में हमें ये पता होना चाहिए कि सपोज के किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा होगी, इंक्रीज होगी और सप्लाई होगी कम, तो उसमें क्या होगा, प्राइस क्या हो जाएगा उस चीज़ का, राइज कर जाएगा। पहली चीज़ तो आपने ये याद रखनी है कि डिमांड इंक्रीज हो चुकी है, सप्लाई डिक्रीज हो चुकी है, तो प्राइस राइज। अगर उसी तरह से जो डॉलर है, अगर जो डॉलर है उसकी डिमांड इंक्रीज हो जाए और उसकी सप्लाई क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए, मतलब बाहर से आना कम हो गया, तो मतलब क्या हो गया, उसका प्राइस क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, मतलब वो क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। मतलब जो एक डॉलर पहले मुझे सिक्सटी रुपीज़ का मिल रहा था, वो एक डॉलर अब मुझे कितने का मिलना स्टार्ट हो जाएगा, कुछ एट्टी रुपीज़ का या फिर नाइन्टी रुपीज़ का मिलना यहाँ पे मुझे स्टार्ट हो सकता है। तो इस चीज़ को, किस कंडीशन को ठीक करने के लिए बाहर से मेरे पास जो सप्लाई है वो डिक्रीज वे में आ रही है, तो मेरे पास ये जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में मेरे पास ये फॉरेन करेंसी एसेट पड़ा है, मतलब डॉलर पड़ा है, मैं क्या करूंगा, उसको मार्केट में डाल दूंगा। जब मैं उसको मार्केट में डालूंगा उस डॉलर को, तो मेरी सप्लाई क्या हो जाएगी, ऑब्वियसली इंक्रीज हो जाएगी। तो डिमांड क्या हो जाएगी, डिमांड तो उतनी रहेगी मोर और लेस, है ना, तो सप्लाई मेरी इंक्रीज होगी, तो जो डॉलर का प्राइस जो नाइन्टी रुपीज़ एटी रुपीज़ हो चुका था वो कुछ वे में कंट्रोल होना स्टार्ट हो जाएगा, एक डॉलर सेवेंटी रुपीज़ का कुछ इस तरह से बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये एक ऑब्जेक्टिव है, ये एक सिग्निफिकेंस है किस चीज़ का, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का, ये चीज़ आपने याद रखनी है। अगली न्यूज़ की तरफ चलते हैं। अगला एक Editorial है, आपने सुना होगा कि भाई हिंद, हिंदू और हिंदी, है ना, तो ये जो चीज़ बोली जा रही है होम मिनिस्टर के द्वारा कि भाई हिंदी को प्रमोट करना है, तो उसके लिए एक Editorial आया हुआ है। तो यहाँ पे स्क्रिप्ट की बात की गई है और बात की गई है condition of the Hindi in our country के पहले से ज़्यादा बोली जा रही है या फिर उसकी कुछ ग्रोथ हुई है, डेवलपमेंट हुई है, जिसकी वजह से बार बार ये बोला जाता है कि हिंदी को आगे लेके जाना है, हिंदी को बढ़ाना है। तो उसके बारे में हमने यहाँ पे क्या करना है, Editorial में डिस्कशन करनी है। तो सबसे पहले जो Editorial जिन्होंने लिखा है उन्होंने क्या बोला यहाँ पे, उसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने ये लिखा सबसे पहले पैराग्राफ में कि अगर हम एंशिएंट टाइम से बात करें तो हर एक बंदे को अपनी जो स्क्रिप्ट है, अपनी जो लैंग्वेज है उसको सेव करने की वो बात करता है, चाहे वो हम द्रविडिक सेल्फहुड की बात करें, चाहे वो हम प्राकृत लैंग्वेज की बात करें, आपको पता होगा जो महावीर जी हैं उन्होंने जो ये लैंग्वेज थी वो प्राकृत लैंग्वेज में लिखी थी, जो सारी स्क्रिप्ट थी, जो सारी चीज़ें थी वो प्राकृत में लिखी थी। और इसके बाद में अगर हम बात करें कि नॉट ओनली कि यहाँ पे अगर हम बात करें द्रविडियन की, द्रविडियन हुड की, या फिर हम बात करें प्राकृत लैंग्वेज की, यहाँ पे ये भी बोला गया है कि जो आचार्य हेमचंद्रा थे, जो मेजर जैन स्कॉलर थे, उन्होंने भी अपना जो चीज़ें इंट्रोड्यूस की थी वो लिखी थी देसी नमा मला में, ठीक है, देसी नमा मला में। और अगर हम इससे भी आगे चलें तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं जो गांधी जी हैं, गांधी जी ने अपनी जो लास्ट जो एक बुक लिखी बड़ी इंपॉर्टेंट हिंद स्वराज इन 1909, वो भी किस लैंग्वेज में लिखी, गुजराती लैंग्वेज में। तो इसमें पता चलता है सिग्निफिकेंस के लोकल लैंग्वेज का जो सिग्निफिकेंस है वो बहुत बड़े लेवल का है। यहाँ पे हम हिंदी को इम्पोज तो कभी भी नहीं कर सकते किसी पे भी, ये बात यहाँ पे बोलने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरे पैराग्राफ में यहाँ पे यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बोलता है कि भाई आ, वन इंडिया, और यहाँ पे सबसे पहली बात ये बोलता है कि India is a union of states, ठीक है, यहाँ पे। और दूसरी चीज़ ये बोलता है कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज है for the communication between the states, वो वो वाली लैंग्वेज हो सकती है कि जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के अडॉप्शन के टाइम पे यूज़ की गई। तो हमने चलो बात कर ली इंग्लिश फ्रॉम, और या वहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि हमने धीरे धीरे के स्टार्टिंग में तो चलो इंग्लिश को हमने अडॉप्ट कर लिया था, लेकिन बाद में हमने इंग्लिश से हिंदी की तरफ मूव होना है। लेकिन आर्टिकल thirty three forty four clause four क्या बोलता है, उन्होंने ये भी बोला यहाँ पे कि अगर दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स एग्री होएंगी कि हमें हिंदी में बात करनी है तो वो ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी को बना सकते हैं। और 344 क्लोज 4 में ये लिखा हुआ है कि 30 मेंबर की एक कमेटी बनाई जाएगी, 20 मेंबर होंगे पार्लियामेंट से और 10 मेंबर होंगे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से, जो कि सेफगार्ड करेंगे लैंग्वेज रिलेटेड प्रोविजंस को, ठीक है। तो डेटा की अगर हम बात करते हैं हिंदी या फिर और लैंग्वेजेस की, उसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि जो हिंदी है यहाँ पे वो डिक्रीज होती हुई दिखाई दे रही है। It was spoken by 8.30% in 1991, 8.11 in 2001 और 8.03% इन 2011। तेलुगु का भी सेम ही पोजीशन है कि वो कम स्पीकर्स के द्वारा बोली जा रही है। सारी लैंग्वेज का ऑलमोस्ट यही सिचुएशन है अगर हम बात करें। लेकिन इस पैराग्राफ में उन्होंने ये बोला है यहाँ पे कि जो हिंदी स्पीकर्स हैं, अगर हम पॉपुलेशन के बेसिस पे बात करें तो 2011 में मुझे ये पता चलता है कि जो आ, पॉप, आ, मतलब कि पहले जो स्पीकर थे वो कितने थे 1971 के सेंसस में 20.27 स्पीकर से जो हिंदी बोलते थे, लेकिन फिर वो बाद में 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंगली 52.83 स्पीकर्स हो जाते हैं। तो 2021 का जो सेंसस है मे बी वो वो भी कुछ इस तरह का ट्रेंड दिखाएगा कि जो स्पीकर्स है वो इंक्रीज हुए हैं। लेकिन उस स्पीकर्स के इंक्रीज होने के पीछे हमें ये भी पता चल रहा है कि पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई है, और जिसकी वजह से यहाँ पे आपको ट्रेंड दिख रहा होगा जो मैंने पहले ही आपको बताया कि वो जो चीज़ है वो डाउनवर्ड वे में जा रही है।
अभी ये जो डेटा जो ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है कि 52, अ, जो लोग करोड़ बोलने लग गए हैं, तो उसमें भी ये जो डेटा है वो फिक्शियस है। फिक्शियस कैसे है उसके बारे में बात करेंगे। तो उसके बारे में बात करते हुए क्या है कि जो हिंदी रिकॉर्डिंग स्टडी ग्रोथ है ना, और 52.83 करोड़ स्पीकर्स ऑफ हिंदी जो हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ हिंदी नहीं आती, उसमें भोजपुरी को भी इंक्लूड कर रहे हैं यहाँ पे, उसमें most languages of Himachal, Uttarakhand, Chhattisgarh, Jharkhand की, राजस्थान की लैंग्वेजेस को भी कर रहे हैं। मोर ओवर जो पवाड़ी लैंग्वेज है, पवारी लैंग्वेज जो कि महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश में बोली जाती है, उसको भी काउंट किया जा रहा है। तो अगर मैं इन सारी लैंग्वेजेस को यहाँ से निकाल दूं तो सिर्फ स्पीकर मेरे पास बचेंगे 39 करोड़, ठीक है। तो इस वे से आपको ये चीज़ को भी याद रखना है पूरे अच्छे वे से कि भाई ये जो हिंदी की इम्पोजिशन है उसको हम ऐसे नहीं कर सकते। हाँ, अगर कोई चाहता है, कोई भी, उम, कमेटी सोचती है, कुछ भी डेटा आता है तो उसके हिसाब से अगर हम इसको आगे बढ़ाएंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। हाँ, आगे बढ़ाना जरूरी है या नहीं जरूरी है वो एक अलग बात है, अलग, एक अलग टॉपिक है। सो अदर लैंग्वेजेस शाइन, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, Hindi is a beautiful language, उन्होंने बोला कि बहुत अच्छी लैंग्वेज है, हिंदी सिनेमा ने बहुत कुछ दिया है एट शेड्यूल में, लेकिन एट शेड्यूल में जितनी भी लैंग्वेज है वो बहुत ज़्यादा आगे से आगे नहीं बढ़ रही, इस तरह से बात की जा रही है। यहाँ पे हिंदी और हिंदी का मामला कहाँ से निकल के आ रहा है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि होम मिनिस्टर जी शायद वो बार-बार इस वजह से बोल रहे हैं क्योंकि वो जो आइडियोलॉजी है उसको मैच कर रहा है, कौन सी वाली को, Hindi Hindu nationalism that has promoted at the home minister's Hindi assertion, और it may also not be the Bharatiya Janata Party's idea but it may be the idea of the Rashtriya Swayam Sevak Sangh of, ठीक है जी, ये चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है। सो, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि despite the inflated figure of 52 crore against 122 crore put out by the 2011 census do not form a linguistic majority. क्यों? क्योंकि इसमें भोजपुरी ये वो सारा कुछ डाल देंगे। ये जो, अ, व्यू है ये, अ, यहाँ पे जी एन डेवी, अ, डेवी जी हैं जो ये चीफ एडिटर है People's Linguistic Survey of India के, इन्होंने ये चीज़ यहाँ पे बोली है, ठीक है। चलिए अगली न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। अगली न्यूज़ है जो हमारी आज की जो हमने डिस्कस करनी है, government lays down norms for the quota in promotion. यहाँ पे सिर्फ ये बोला गया है डिपार्टमेंट ऑफ पर्सोनल ट्रेनिंग में कि प्रॉपर यार डेटा इकट्ठा करो, प्रॉपर कोई भी पॉलिसी आप बना रहे हो for the S C S T representation, for the S C S T promotion in any institution, in any organisation, in any office, तो आपको पहले डेटा इकट्ठा करना है। ये जो एस सी एस टी प्रमोशन वाली चीज़ है ये कहाँ से निकल के आती है, आपको एक केस याद होएगा, उस केस का नाम था इंदिरा साहनी केस। इंदिरा साहनी केस में सारी चीज़ों को मान लिया गया था, लेकिन एक चीज़ को मना कर दिया कि भाई प्रमोशन में जो रिजर्वेशन है वो नहीं हो सकती, एंट्री पॉइंट पे जो रिजर्वेशन है एस सी एस टी के लिए होनी चाहिए। लेकिन फिर बाद में गवर्नमेंट ने क्या किया, सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट, ठीक है, चाहे आप इसको पॉपुलिस्ट मेजर लगा लो, चाहे वोट बैंक पॉलिटिक्स, जो भी आप बोलना चाहते हो, सेवेंटी सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट 1995 आया यहाँ पे, जिसने एक आर्टिकल इंट्रोड्यूस किया सिक्सटीन sixteen clause four capital A, ठीक है। और इसमें उन्होंने बोला कि जो रिजर्वेशन है S C S T in the matters of promotion वो दी जाएगी। फिर उसके बाद में eighty fifth amendment act of 2001 आता है, जिसमें उन्होंने बोला कि वो जो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी का मतलब ये कि भाई सपोज यहाँ पे मैं आपको कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी का मतलब बता रहा हूँ, यहाँ पे कोई ए बंदा है और यहाँ पे ए बंदा बिलोंग्स टू यू आर मतलब अनरिजर्व्ड कैटेगरी, और वो 2021 में यहाँ पे ज्वाइन करता है, और कोई बी बंदा है जो कि रिजर्व्ड कैटेगरी को बिलोंग करता है, वो यहाँ पे इस चीज़ को ज्वाइन करता है इन 2022, ठीक है जी। तो अभी क्या होता है कि जो ऊपर वाली पोस्ट है, यहाँ पे ऊपर वाली पोस्ट में यहाँ पे रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए खाली हो जाती है और वो 2023 में इस पोस्ट को ले लेते हैं। लेकिन ये जो यूआर वाला बंदा है वो वहीं यहीं पे बैठा रहता है और ये 2023 में यहाँ पे जाते हैं कुछ फेब 2023 में, और मार्च 2023 में ये जो ए बंदा है जो कि बिलोंग्स टू अनरिजर्व्ड कैटेगरी वो भी चला जाता है। Now this person will be senior, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी, और इसको भी मेंटेन किया गया था किया गया था with the eighty fifth amendment act of 2001। इस चीज़ को आपने याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस चीज़ के बारे में जो मेजर वर्डिक्ट्स आई हुई हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। 1992 का जो नाइन जज बेंच था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला जो आर्टिकल 16 क्लोज 4 है वो does not grant reservation in promotion because it pertains only to the appointment. जो मैंने बात की थी इंदिरा साहनी केस की, वो यहाँ पे बात की जा रही है। नंबर टू, ये जो सिक्सटीन फोर ए जो मैंने ऊपर आपको बताया कि एक अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया जाता है 1995 में, जिसमें स्टेट्स को अलाउ कर दिया जाता है कि आप रिजर्वेशन दे सकते हो एस सी एस टी को इन दी प्रमोशन। नंबर थ्री, यहाँ पे in 2006 the Supreme Court upheld the constitutional validity, ठीक है, of the reservation in promotion to S C S T, but noted that sixteen four A और सिक्सटीन फोर बी जो है वो एक इनेबलिंग प्रोविजन है and there is no automatic right to reservation in the promotion. कोई ऑटोमेटिक राइट नहीं है रिजर्वेशन इन प्रमोशन का, लेकिन ये क्या है, एक इनेबलिंग प्रोविजन यहाँ पे हमें दिखाई दे रही है। नंबर फोर यहाँ पे क्या आता है, 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया reservation in promotion and validated the Karnataka reservation act of 2018। और यहाँ पे लेकिन उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी की भी बात की गई थी। तो यहाँ पे सबसे पहले बात की गई कि भाई नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे अलाउ कर दी गया, गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट कर दी। 2006 में बोला गया कि एक इनेबलिंग प्रोविज़न नहीं है, मतलब इनेबलिंग इनेबलिंग प्रोविज़न है कि स्टेट दे सकती है, कोई ऑटोमेटिक राइट नहीं है। 2019 में कर्नाटका रिजर्वेशन एक्ट में ये चीज़ को अपहेल्ड किया और लेकिन उन्होंने बोला एडमिनिस्ट्रेटिव जो एफिशिएंसी है वो रिड्यूस नहीं होनी चाहिए इन चीज़ों से। In 2020 Supreme Court said there is no fundamental right which inheres in individual claim of reservation in promotion. So जो मैंडेमस इशू करती है कोर्ट वो नहीं की जा सकती in the case of reservation. It's extremely important. Number five is extremely important. This picture belongs to Indian Express. ठीक है, चलिए नेक्स्ट चीज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ है, इन्फ्लेशन में एक्सीड सेवन परसेंट टिल सितंबर। एक चीज़ यहाँ पे नोट करने वाली ये है कि बोला जा रहा है, जो एसबीआई के इकोनॉमिस्ट हैं उन्होंने बोला कि जो एमएसपी आपने बहुत ज़्यादा बढ़ाया है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो हाइक किया है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ किया है, उस चीज़ की वजह से जो फूड प्राइसेस है वो क्या हो जाएंगे, वर्स हो जाएंगे, जिसकी वजह से जो इन्फ्लेशन हमें आज दिखाई दे रही है वो बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है और वो सेवन परसेंट से भी एक्सीड कर जाएगी जो इन्फ्लेशन है। इन्फ्लेशन का target I have already told you के इन्फ्लेशन का जो टारगेट है वो अभी जो दिया हुआ है वो है फोर प्लस माइनस टू परसेंट। मतलब क्या है, टू टू सिक्स परसेंट जो चीज़ है यहाँ पे डेटा है वो उसके बारे में मैं यहाँ पे बात करता हूँ। ठीक है, सो इन्फ्लेशन यहाँ पे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, डीजल प्राइसेस इंक्रीज होते दिखाई दे रहे हैं, फ्यूल के prices, LPG prices, fertiliser prices, each and everything जो भी यहाँ पे प्राइस है उसके इंक्रीज होते दिखाई दे रहे हैं। तो अभी देखते हैं इसका होता क्या है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ में ये जो असामीज विमेन है ये परफॉर्म कर रहे हैं Bihu on the occasion of Rongali Bihu. ठीक है, रोंगाली बिहू आपने याद रखना है, एक फेस्टिवल है जो कि सेलिब्रेट किया जाता है in the first month of the Assamese calendar और ये मार्क करता है advent of the Assamese new year. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह की जो चीज़ है ये रिलेट करता है जी एस वन में और G S one art and culture, और इसके क्वेश्चन पहले आ चुके हैं इस तरह के, तो आपने फोटो वाले जो क्वेश्चन है वो याद रखने प्रॉपर वे में। सो रोंगाली बिहू असम और फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है in the first month of the Assamese calendar, marks the advent of the Assamese new year. चलिए लास्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन आंसर के आंसर बताएंगे। सबसे पहली स्टेट जो कि ये कास्ट सर्टिफिकेट दे रही है based on the mother's credential वो है दिल्ली। ठीक है, number two border security force. I think जिन जो बच्चे मेरे साथ करंट अफेयर कर रहे हैं और जो कई बार क्लास में भी करते हैं हम, तो क्लास में भी ये चीज़ को हम बताते हैं कि ये बीएसएफ के बारे में प्रॉपर एक जो न्यूज़ आई थी उसको चर्चा की थी, तो ये सारी चीज़ वहाँ पे क्लियर की थी। Prevention of trans border crimes ये बिल्कुल करता है, इलीगल एंट्री ऑफ फॉरेनर ये भी होता है, सीजर ऑफ नारकोटिक्स ये भी है और कैटल स्मगलिंग ये भी है। So D will be the correct answer, one two three four. ठीक है, चलिए इसके बारे में चर्चा करते हैं कि सोल्यूशन इसका डी है। Those power pertain to specific crime such as seizure of narcotics, cattle smuggling, prevention of trans border crimes, illegal entry of foreigners among other. Number three question की तरफ चलते हैं। आईपीसीसी के बारे में बताना है और यहाँ पे हमने करेक्ट बताना है। आईपीसीसी कहते हैं डब्ल्यूएमओ और यूएनईपी ने मिलके, यूएनडीपी ने मिलके बनाया, ये बिल्कुल गलत है, यहाँ पे यूएनईपी आना चाहिए था। और अगर पहला गलत है तो डी भी गलत और ए भी गलत। Number two, IPCC reports a key input into the international climate change negotiations, ये बिल्कुल सही है।
The IPC conduct its own research on climate change and provide the public scientific information on climate change. देखिए इसकी जो आधी इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल सही है, ये वाला जो पार्ट है ये बिल्कुल सही है, लेकिन ये वाला जो पार्ट है ये बिल्कुल ही गलत हो जाता है क्योंकि ये अपने आप डेटा कलेक्ट नहीं करते, किसी से करवाते। So correct answer will be the B. ठीक है, अब नेक्स्ट जो चीज़ आती है वो है according to article 112 of the Indian constitution के ये जो चीज़ है, जो यूनियन बजट है हम उसको क्या बोलते हैं, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसको अरेंज करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। और बजट जो वर्ड है वो आपको पता है, बजट वर्ड कहीं पे भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ और सिर्फ क्या लिखा हुआ है, एएफएस, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसके बारे में हम अच्छे वे से बात करेंगे, चर्चा करेंगे। सबसे पहली चीज़ नंबर वन, प्रेजेंटेशन ऑफ बजट होती है, ओके। नंबर टू, यहाँ पे जनरल डिस्कशन की जाती है। नंबर टू यहाँ पे जनरल डिस्कशन हो गया। नंबर थ्री, फिर उसके बाद में स्क्रूटनी बाय डिपार्टमेंटल कमेटीज आता है। फिर उसके बाद में voting on demand for grants आता है और lastly passing of appropriation bill and finance bill. ये प्रॉपर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या बनेगा इसका, सबसे पहले वन, फिर उसके बाद में थ्री, फिर उसके बाद में टू, फिर उसके बाद में four and five. So D will be the correct answer. ठीक है, आई होप आपको ये जो डिस्कशन है वो अच्छी लगी होगी। और अभी लास्टली आपने एक ही काम करना है, हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर देना है और Telegram channel पे जाके आप पीडीएफ है जो आपको मिल जाएगी। So thank you so much.